Okay, hello guys, welcome back to my YouTube channel. तो बिगिनर्स के लिए जो मैंने सीरीज चालू की है जिसमें मैं बेसिक से स्टॉक मार्केट के बारे में सिखाता हूं, उसकी आज तीसरी वीडियो। इससे पहले के दो वीडियोस मैंने सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस और ब्रेकआउट एंड रीटेस्ट पर बनाए हुए हैं, वो उसके लिंक मैं एंड ऑफ द वीडियो में दे दूंगा, वो आप देख लेना। तो आज की वीडियो में हम सीखने वाले कि candlestick किसे कहते हैं, candlestick का मतलब क्या होता है और ये क्या रिप्रेजेंट करता है, कौन सी कैंडल बेरिश होती है, कौन सी बुलिश होती है और कौन सी neutral होती है। तो पहले हम ये जो कैंडल्स मैंने बना के रखे इस पर सीखेंगे और फिर चार्ट्स में भी सीखेंगे कि ये किस तरह से काम करता है। तो चलिए गाइज हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो गाइज candlestick का मतलब होता है कि ये प्राइस में होने वाले मोमेंटम को हमें बताता है। तो जो भी प्राइस, जो स्टॉक है वो इस तरह से जो मूव करता है ऊपर नीचे, कभी साइडवेज, तो ये किस तरह से मूव करता है, एक एक कैंडल जो भी टाइम फ्रेम के हम लगाएंगे उस टाइम फ्रेम में वो किस तरह से मूव किया था स्टॉक, ये हमको एक candlestick बताती है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम ले लेते हैं कि हमने डेली का टाइम फ्रेम लगा लगाया है, तो डेली में अगर आप साढ़े नौ से साढ़े तीन बजे तक का मोमेंटम देखोगे तो वो इस तरह से हो सकता है, कभी ऊपर गया फिर नीचे आ, आया, फिर और नीचे गया, क्लोज हो गया, एट द एंड में वो कहाँ पे क्लोज हुआ। तो ये पूरा रिप्रेजेंटेशन हमको एक कैंडल बताएगी डेली टाइम फ्रेम की। उसी तरह से वन आवर टाइम फ्रेम में वन आवर में जो मूवमेंट हुआ वो हमें पता चलेगा, फाइव मिनट में फाइव मिनट में जितना मूवमेंटम हुआ वो हमें पता चलेगा। तो इसी तरह से ये काम करता है। तो आज हम सीखेंगे कि candlesticks कौन सी आ, कौन से टाइप की होती है और क्या ये हमको रिप्रेजेंट करती है। ओके, तो चलिए हम पहले कैंडल से स्टार्ट करते हैं। तो ये मैंने बनाई हुई है एक ग्रीन कैंडल। तो ग्रीन कैंडल जब भी आप देखोगे तो ग्रीन कैंडल का स्टार्टिंग पॉइंट हमेशा उसके बॉटम में होता है। ये देखिए यहाँ पे मैंने एरो बनाए हुए हैं, ये देखिए ये जो बॉटम है ये इसका स्टार्टिंग पॉइंट है और ये जो इसका एंड है ये इसका एंडिंग पॉइंट है। मतलब अगर ये डेली की कैंडल है तो डेली सुबह यहाँ पर प्राइस स्टार्ट हुआ था, यहाँ पर मार्केट ओपन हुआ और ये ऊपर जाके क्लोज हुआ, तो बीच में मार्केट इस तरह से ट्रैवल किया होगा या थोड़ा बहुत नीचे आके at the end of the day ये पूरा ऊपर क्लोज हुआ, एकदम ऊपर, ये ऐसे ऊपर जाके नीचे क्लोज नहीं हुआ है। इस कैंडल का मतलब होता है, इस कैंडल को हम बोलते हैं मारूबोजू कैंडल।
तो ये मारूबोजू कैंडल है, ये ये हमें ये बताती है कि बायर्स पूरी तरह से एक्टिव थे आज मार्केट में। बायर्स ने एकदम बॉटम में स्टार्ट करके प्राइस को इतना ऊपर तक पहुँचा दिया है, तो बायर्स पूरी तरह से कंट्रोल में है, ये हमें ये कैंडल बताती है। वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो इसलिए मैंने ये कैंडल्स पहले से ही बना के रखी है। ये बेसिक candlesticks है, इसके अलावा और कोई candlestick आपको चार्ट में देखने मिलेगी नहीं। तो ये जो, जो बेसिक पॉइंट्स मैं आपको समझाने वाला हूँ बस वो याद रखना, बाद में आप कोई भी कैंडल देखोगे तो आपको इसका मीनिंग पता चल जाएगा कि क्या प्राइस हमको बता रही है। तो फर्स्ट कैंडल का आपने देखा, ये ग्रीन कैंडल, ये एक Bullish candle है जिसका स्टार्टिंग बॉटम में होता है और एंडिंग टॉप पर होता है, और इसमें कोई विक नहीं है, हम आगे जाएँगे उसके ऊपर बात करेंगे। तो सेकंड candlestick आप देख सकते हो, ये है एक रेड कैंडल है। तो रेड candlestick जब भी आप देखोगे तो ये इसका स्टार्टिंग पॉइंट हमेशा ऊपर होता है। जैसा ग्रीन वाला नीचे से ऊपर जाता है, वैसे ही रेड candlestick ऊपर से नीचे आती है। तो अगर ये डेली की टाइम, अगर ये कैंडल डेली टाइम फ्रेम की कैंडल है तो हम ये अज्यूम कर सकते हैं कि मार्केट ओपन हुआ, यहाँ पे मार्केट ओपन हुआ, फिर वो नीचे गया, फिर थोड़ा बहुत ऊपर गया होगा, या वो बीच की बात है, वो उसके लिए हमको छोटे टाइम फ्रेम पर जाना पड़ेगा। बट मार्केट ऊपर ओपन होके नीचे क्लोजिंग किया है, ये हमको ये एक कैंडल बताएगी डेली टाइम फ्रेम की। ओके, डेली हो या फाइव मिनट हो, जितना भी टाइम फ्रेम आप चूज कर रहे हो उस टाइम फ्रेम में क्या मोमेंटम हुआ ये हमको एक कैंडल बताएगी। डेली की है तो डेली में क्या मोमेंटम हुआ वो बताएगी, फाइव मिनट की है तो फाइव मिनट में, थर्टी मिनट्स की है तो थर्टी मिनट्स में। ओके, तो ये आपने देखा रेड कैंडल ग्रीन कैंडल से टोटली अपोजिट होता है। ग्रीन में स्टार्टिंग बॉटम में होती है और एंडिंग क्लोजिंग टॉप पर होती है, और रेड कैंडल में स्टार्टिंग पॉइंट टॉप पर होता है और क्लोजिंग, मार्केट का क्लोजिंग बॉटम में होता है। ओके, तो ये अभी हमने देखा। ओके, तो सेकंड कैंडल जो है ये थोड़ी सी आपको कंफ्यूजिंग लग रही होगी, बट आप समझ जाओगे। तो मैंने आपको क्या बताया था कि रेड कैंडल, कोई भी रेड कैंडल अगर इस तरह की हो, इस तरह की हो, इस तरह की हो, ये एक बेसिक रूल आप याद रख लेना कि रेड कैंडल का स्टार्टिंग हमेशा टॉप पर होता है बॉडी का। ये जो है ये बॉडी है और ये इसकी विक है। तो मैं अब आपको ये एक्सप्लेन करता हूं कि इस कैंडल का मतलब क्या होता है। ओके, तो ये कैंडल हमको बताती है कि ये बॉक्स जो देख रहे हो आप कैंडल का, ये बॉडी है, ये बॉडी, ये लाइन आप अभी थोड़ी देर के लिए भूल जाइए। ओके, तो ये डेली टाइम फ्रेम का आ, की कैंडल है, ये डेली पर इस टाइप की बनी है, आप अज्यूम कर लीजिए। ओके, स्टार्टिंग पॉइंट ये था मार्केट का। एक मिनट मैं साइड में और एक बना देता हूं।
ये देखिए, ये रेड कलर की कैंडल अगर हमने इस तरह की बनाई है, ओके, तो ये देखिए अभी ये इसका स्टार्टिंग पॉइंट था। ओके, तो ये हम ये वाली कैंडल हमको क्या बताती है कि मार्केट, ये देखिए मार्केट ओपन हुआ यहाँ पे, फिर मार्केट, ये देखिए ओपन हुआ यहाँ पे, मार्केट ऊपर गया बट एट द एंड में वो नीचे आके क्लोज हुआ। तो ये इसका स्टार्टिंग पॉइंट हो गया कैंडल का, और मार्केट ऊपर गया था ये उसका विक बोलते हैं इसको हम, कि मार्केट ऊपर तो गया था बट एट द एंड में वो नीचे आके क्लोज हो गया। ओके, तो आप इस कैंडल में देख सकते हो कि मार्केट ओपन यहाँ पे हुआ था, ये जो बॉडी की स्टार्टिंग दिख रही है क्योंकि ये रेड कैंडल है तो इसका स्टार्टिंग टॉप पर होगा। मार्केट ओपन हुआ, ऊपर गया, पहले ऊपर गया वहां पे नहीं टिक पाया और फिर ये नीचे आ गया। तो इसका रिप्रेजेंटेशन मैं बता देता हूं। फॉर सपोज ये एक डेली की कैंडल है, तो मार्केट यहाँ पे बीच में ओपन हुआ, फिर मार्केट ऊपर गया बट एट द एंड में नीचे आके क्लोज दे दिया। तो इस टाइप की कैंडल हमको देखने को मिलेगी, ये वाली कैंडल। ओके, तो ये एक bearish candle है। इसका मतलब मार्केट में बायर्स आए तो थे जिन्होंने मार्केट को ऊपर लेके गए थे, बट वो सस्टेन नहीं हो पाए और सेलर्स फिर से इसको कंट्रोल करके नीचे क्लोजिंग किए। तो ये एक bearish candle बोलते हैं हम इसको, जिसमें सेलर्स एक्टिव है, ऐसा हम बोल सकते हैं। ओके, तो इसी का अपोजिट अगर हम देखेंगे तो ये एक Bullish candle है। तो ये कैसे काम करती है मैं आपको अब बताता हूं। ये देखिए, तो ये कैंडल का मीनिंग सेम इसका अपोजिट। ग्रीन कैंडल का रूल मैंने आपको क्या बताया था, स्टार्टिंग इसकी बॉटम में होती है, तो ये इसका बॉटम, बॉडी का बॉटम, तो यहाँ पे मार्केट खुल गया। ओके, तो यहाँ पे मार्केट खुला, फिर ये जो इतनी बड़ी विक दिख रही है आपको, विक, इसका मतलब मार्केट नीचे गया था, नीचे गया था बट यहाँ पे क्लोज नहीं हुआ, फिर मार्केट ऊपर आया और यहाँ पे क्लोज हुआ। ये देखिए यहाँ पे स्टार्ट हुआ, मार्केट नीचे गया बट एट द एंड में क्लोजिंग ऊपर दिया इसने। ग्रीन कैंडल का रूल आप याद रख लीजिए, स्टार्टिंग पॉइंट और एंडिंग हमेशा टॉप पर होती है ग्रीन कैंडल की। ओके, क्लोजिंग पॉइंट, ये हो गया स्टार्टिंग पॉइंट, ये हो गया क्लोजिंग पॉइंट। तो इस कैंडल का आप अ, अगर एक्सप्लेनेशन चाहते हो ये डेली कैंडल का, तो ये मैंने आपको दे दिया है। मार्केट ओपन हुआ, यहाँ पे फ्लैट ओपन हुआ, फिर नीचे गया और एट द एंड में ऊपर क्लोज हुआ। ओपनिंग प्राइस से ऊपर क्लोज हुआ, ओपनिंग प्राइस से ऊपर क्लोज हुआ। बीच में मार्केट नीचे गया तो था बट यहाँ पे क्लोज नहीं हुआ, ऊपर क्लोज हुआ। तो ये कैंडल ये रिप्रेजेंट करती है, ये एक Bullish candle मानी जाती है क्योंकि मार्केट जहाँ पे ओपन हुआ था वहाँ से नीचे तो गया बट बायर्स आ गए और बायर्स ने फिर से इसको यहाँ पर क्लोज किया। तो आपने देखा कि किस तरह से कैंडल्स हमको पूरी हिस्ट्री बता सकती है एक चार्ट की, प्राइस की, प्राइस किस तरह से मूव करता है, पूरे दिन में प्राइस ने क्या किया ये हमको पता चलता है। तो अगर आपको टाइम नहीं मिलता और आपको देखना है कि डेली में आ, किस तरह से मूवमेंट हुआ है, तो आपको बस डेली टाइम फ्रेम खोलना है और किस तरह से प्राइस मूव किया ये आपको पता चल चल जाएगा। ओके, तो ये तो अभी हम एग्जांपल देख रहे हैं, बाद में हम चार्ट्स पर भी देखेंगे। तो सेकंड जो इसके बाद की जो कैंडल आती है ये देखिए, ये इस टाइप की कैंडल है जिसका ये ग्रीन कैंडल है। ग्रीन कैंडल का रूल मैंने आपको बताया, स्टार्टिंग होगी इसकी बॉटम में, ये बॉडी का बॉटम, और क्लोजिंग होगी टॉप पे। तो देखिए ये स्टार्टिंग पॉइंट और ये क्लोजिंग पॉइंट। तो ये इस टाइप की कैंडल हमको क्या बताती है, ये देखिए मार्केट नीचे भी गया था, मार्केट ऊपर भी गया था, बट एट द एंड ये थोड़ा सा क्लोजिंग ओपनिंग प्राइस से ऊपर ही क्लोज हुआ है। ये तो आप समझ सकते हो कि बायर्स इसमें है बट सेलर्स भी काफी है, तो ये एक indecision candle हो गई, बट बायर्स थोड़े से ज्यादा है इसमें। अगर आप इस इस कैंडल को देखोगे तो आप ये समझ सकते हो कि 20% बायर्स इसमें ज्यादा है। ये देखिए मार्केट यहाँ पर ओपन हुआ, इस कैंडल के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ, ये एक डेली की कैंडल आप ऐसे अज्यूम कर सकते हो। ये ओपनिंग प्राइस है मार्केट की, मार्केट नीचे गया, मार्केट ऊपर गया, लेकिन एट द एंड में मार्केट यहाँ पे ओपन हुआ, क्लोज हुआ। ओके, तो ये इसकी ओपनिंग प्राइस थी, फिर मार्केट नीचे गया, मार्केट ऊपर भी गया था लेकिन ऊपर भी सस्टेन नहीं कर पाया, नीचे भी सस्टेन नहीं कर पाया, एट द एंड में ओपनिंग से थोड़ा सा ऊपर क्लोज दिया। तो ये देखिए ओपनिंग से थोड़ा सा ऊपर क्लोज दिया। इस टाइप की indecision candle, मतलब इसमें सेलर्स भी आए थे, इसमें बायर्स भी आए थे और फिर सेलर्स भी आ गए, लेकिन बायर्स थोड़ा सा इसको ऊपर क्लोज करने में कामयाब रहे। इस तरह से हम इसको समझ सकते हैं। तो ये एक जो कैंडल है ये सिमिलर कैंडल है लेकिन रेड कैंडल है। तो अभी आप खुद वीडियो को पॉज करके आप ये पजल की तरह इसको सॉल्व करो कि ये कैंडल हमें क्या बताती है। तो आप उतना कर लीजिए, वीडियो को पॉज करके खुद ही अज्यूम कीजिए और फिर क्रॉस चेक कीजिए कि आपने सही गेस किया है या नहीं। ओके, तो मैं बता देता हूं, अगर आपने वीडियो पॉज कर लिया होगा और फिर आप कंटिन्यू देख रहे होंगे तो, तो ये देखिए रेड कैंडल का रूल मैंने आपको बताया, ओपनिंग पॉइंट होता है ऊपर और क्लोजिंग पॉइंट होता है नीचे। तो इस कैंडल का मतलब क्या है, मार्केट ओपन हुआ ऊपर, मार्केट यहां से एक मिनट, मार्केट ओपन हुआ यहाँ पर, ऊपर ओपन हुआ, यहाँ से मार्केट ऊपर गया, फिर मार्केट नीचे आया और फिर यहाँ पर क्लोज दिया। इसके बिल्कुल ऑपोजिट इस वाले कैंडल में क्या हुआ था, मार्केट ओपन हुआ नीचे, फिर ओपन होते ही मार्केट नीचे चला गया, फिर ऊपर भी चला गया, एट द एंड में ओपनिंग प्राइस से ऊपर क्लोज किया। इस वाले कैंडल में क्या हो रहा है, यहाँ पर मार्केट ओपन हुआ, मार्केट यहाँ से ऊपर गया, फिर सेलर्स आ गए और फिर बायर्स आ गए। तो at the end of the day opening price से नीचे क्लोज हुआ है मार्केट। ओके, ये ओपनिंग प्राइस, ये क्लोजिंग प्राइस, तो ये देख सकते हैं आप, ये ओपनिंग प्राइस है इसकी और क्लोजिंग प्राइस है थोड़ी सी नीचे। तो इस कैंडल में हमको पता चलता है कि 20% सेलर्स इसमें ज्यादा थे, इसमें 20% बायर्स ज्यादा थे क्योंकि ग्रीन कैंडल है, ओपनिंग प्राइस से ऊपर क्लोज हुआ है, और इसमें सेलर्स ज्यादा थे क्योंकि ये ओपनिंग प्राइस से नीचे क्लोज हुआ है। तो सेलर्स सक्सेसफुल थोड़ा सा रहे बट बायर्स भी स्ट्रांग है। ये हमको पता चलता है एक टाइप की indecision candle है, स्ट्रांग ज्यादा बायर्स भी नहीं है, सेलर्स भी नहीं है, but at the end of the day sellers इसको कंट्रोल करने में कामयाब रहे, इसको बायर्स कंट्रोल करने में कामयाब रहे। तो अब चलते हैं नेक्स्ट कैंडल की तरफ। वीडियो ज़्यादा बड़ा नहीं रखूंगा, आपको बेसिक समझ में आ गया होगा तो हम लोग चार्ट पर भी देखेंगे। ये देखिए, ये एक इन्वर्टेड हैमर है, ये एक हैमर है, ये एक Bullish candle है। मैंने आपको बताया था कि मार्केट नीचे तो गया था but at the end of the day ऊपर क्लोज किया। इसमें मार्केट, ये देखिए रेड कैंडल है तो ओपनिंग होगी ऊपर और ये इसकी क्लोजिंग प्राइस है। लेकिन ये जो विक दिख रही है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो ये हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, यहाँ पे मार्केट ओपन हुआ, ऊपर गया मार्केट, लेकिन at the end of the day market नीचे क्लोज हो गया। ओके, क्लोजिंग इसने ओपनिंग प्राइस के नीचे दिए, तो ये इस टाइप की कैंडल बनेगी। यहाँ पे ओपन हुआ, ऊपर तो गया था बट टिका नहीं, ये विक बना दिया और फिर क्लोज यहाँ पर हुआ ये। ओके, तो ये थी बेरिश, bearish candle बोल सकते हैं इसको, इन्वर्टेड हैमर। तो ये एक रिवर्सल या फिर डाउन ट्रेंड के टाइम पर ज़्यादा आपको देखने को मिलेगी, ये एक अप ट्रेंड के ऊपर ये वाली मिलेगी। ग्रीन कैंडल आपको अप ट्रेंड में देखने मतलब देखने में मिल सकती है आपको बीच बीच में, लेकिन इसका मतलब बता रहा हूँ मैं एक एक कैंडल का। ओके, तो ये जो कैंडल है ये एक bearish candle है, मार्क ये सिंपल कैंडल है, ये, ये इसका लाइक ये bearish candle ही बोल सकते हैं। जिस तरह से ये एक मारूबोजू कैंडल है, ये यहाँ पर ओपन होती है, ये यहाँ पर क्लोज होती है। इस कैंडल का मतलब देख रहे हैं छोटे से विक है तो यहाँ पर ओपन हुई, ऊपर गया, लेकिन at the end of the day नीचे जाके क्लोज हुआ। जितना नीचे गया था उससे थोड़ा ऊपर आके क्लोज हुआ। यहाँ पर ओपन हुआ, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया और फिर यहाँ पर क्लोज हुआ। तो ये देखिए, ये इसकी बन गई बॉडी। अगर आप इस कैंडल को रिप्रेजेंट करोगे तो इस तरह इस टाइप का मार्केट बनेगा एक एक कैंडल से। तो आप एक कैंडल देख के ही पता लगा सकते हो कि किस तरह से मार्केट ने आज मूवमेंटम दिया है। सिमिलरली जिस तरह से एक berish candle थी, ये थी, ये है Bullish candle. ओके, तो ये Bullish candle का मतलब क्या होता है मैंने आपको बताया हुआ है। Starting at the bottom, closing at the top. और ये ऊपर तो गया था बट यहाँ पर क्लोज हुआ, नीचे तो गया था ओपन होते ही बट ऊपर जाके क्लोज हुआ। ओके, और ये जो दो कैंडल्स है इसका मतलब आप समझ ही गए, इस मतलब आपको थोड़ा इजी हो जाएगा। ये नीचे आपको बॉडी दिख रही है, बॉडी उतनी विजिबल नहीं है बट ये इस टाइप की कैंडल है। मैं आपको बताना चाहूंगा कि मार्केट यहाँ पर ओपन हुआ, मार्केट ऊपर गया और at the end of the session like साढ़े नौ बजे मार्केट यहाँ पर ओपन हुआ और साढ़े तीन बजे वापस वहीं पे आके क्लोज हो गया सेम लेवल पे। तो इस टाइप की कैंडल बनेगी, मतलब मार्केट को बायर्स ऊपर तो लेके गए मगर सेलर्स ने फिर से सेम लेवल पर आके उसको क्लोज कर दिया। तो इस टाइप का ये एक berish candle है, ये berish candle है क्योंकि ये देखिए ओपन यहाँ पे हुई, ऊपर तो गई थी बट फिर से वहीं पे आके क्लोज हो गई। और ये जो सेकंड कैंडल है ये आप इसको आप बोल सकते हो ये एक Bullish candle है। तो ये देखिए इसका क्या मतलब है, मार्केट यहाँ पर ओपन हुआ, नीचे तो गया था बट ऊपर आके क्लोज हो गया। ये जो हिस्सा है ना किसी भी कैंडल का, ये आपको पूरी स्टोरी बता देगा। ओपनिंग कहाँ पे हुई थी, ये देखिए ये वाला, क्लोजिंग कहाँ पे हुई थी, ये आपको देखना है। और विक मतलब वहां पर मार्केट ट्रैवल कर चुका है, ये जो विक है ये, ये नीचे ट्रैवल कर, कर चुका है लेकिन क्लोज यहाँ पे हुआ। एक कैंडल से आपको देखकर पता चलता है मार्केट कहाँ तक गया था, कहाँ पर ओपन हुआ है, कहाँ पर क्लोज हुआ है, और ये Bullish candle है या berish candle है या इस टाइप की कोई neutral कैंडल है। ये देखिए ये एक डोजी कैंडल है, ये पूरी तरह से neutral कैंडल बोल सकते हैं हम इसे। ओके, ये एक neutral कैंडल है। मार्केट ओपन हुआ, ऊपर भी गया नीचे भी गया, at the end of the day same, ये देखिए ऊपर भी गया नीचे भी गया, at the end of the day same जगह पे आके क्लोज हो गया। तो इस, इस, इस कैंडल को हम बोलेंगे डोजी कैंडल। तो ये थे कुछ candlesticks पैटर्न्स। अब हम इसको चार्ट पर देखते हैं कि किस तरह से ये दिखते हैं। ओके, तो ये है बैंक निफ्टी का डेली चार्ट। ओके, तो ये देखिए आपको हर टाइप की कैंडल जो मैंने एक्सप्लेन की है और जो कुछ पॉइंट्स बताया है वो इसमें एक्सप्लेन मतलब आपको खुद पता चल जाना चाहिए देखकर। ओके, तो ये एक बड़ी कैंडल आप देखो, फिलहाल इसकी ओपनिंग हुई थी यहाँ पर, थोड़ी सी विक आप देख रहे हो ऊपर, मतलब मार्केट थोड़ा सा ऊपर गया, लेकिन at the end of the day market यहाँ पर क्लोज हुआ। तो ये कैंडल क्या रिप्रेजेंट करती है, ये देखिए मार्केट नीचे आया था यहाँ तक, ये जो एंडिंग दिख रही है विक यहाँ तक आया था, मगर क्लोज यहाँ पर हुआ है मार्केट। ओके, रेड कैंडल का रूल्स आप याद रख लीजिए, ऊपर ओपन हुई, नीचे क्लोज हुई और गई थी यहाँ तक। ओके, ये रेड कैंडल के रूल्स हैं। और ग्रीन कैंडल के रूल्स आपको पता है कि ओपन नीचे होते हैं ग्रीन कैंडल, क्लोज ऊपर होते हैं, और रेड कैंडल में ओपन ऊपर होते हैं, क्लोज नीचे होते हैं। और विक का मतलब है कि मार्केट वहां पर गया था बट सस्टेन नहीं हो पाया। तो ये डेली का टाइम फ्रेम है। ओके, तो डेली टाइम फ्रेम में ये देखिए एक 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 कैंडल देखिए आप किस तरह से काम करता है। तो ये एक कैंडल देख के हमको पता चल जाता है कि मार्केट किस तरह से ट्रैवल किया था। अभी मैं आपको कुछ एक प्रैक्टिकल एग्जांपल बताता हूं, तो आप देखना कि सेम उसी टाइप से बनता है या नहीं। तो अभी हम देखेंगे इस कैंडल का मोमेंटम किस तरह से हुआ होगा। ओके, तो मैं अभी इस कैंडल को देख के यहाँ पे फाइव मिनट का चार्ट बनाने वाला हूँ। फाइव मिनट नहीं, फिफ्टीन मिनट्स का बता, बनाता हूँ। ये एंडिंग कैंडल कैंडल है, ये ट्वेंटी फोर्थ दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी की एक कैंडल है। तो इस एक कैंडल को देख के मैं दिन भर का मोमेंटम इसका ड्रॉ करता हूं यहाँ पे। ओके, तो मार्केट यहाँ पर ओपन हुआ, एक मिनट, ओके ओके, तो ये मार्केट यहाँ पर ओपन हुआ, फिर मार्केट थोड़ा सा नीचे गया और फिर एक मिनट, ये क्या हो रहा है, ओके कोई बात नहीं, ये देखिए, तो स्टार्ट करते हैं। तो मार्केट यहाँ पर ओपन हुआ, फिर मार्केट थोड़ा सा नीचे गया, फिर मार्केट ऊपर गया, फिर at the end of the session market यहाँ पर क्लोज हुआ। ओके, तो आप ये पैटर्न देख लीजिए, ये एक कैंडल को देख के ये मैंने पैटर्न बनाया हुआ है। ओके, तो अभी हम देखेंगे इसको 15 मिनट्स में जाके कि ये सेम पैटर्न बनता है या नहीं। ये देखिए, इसको कट कर देता हूं। ये मैंने बनाया हुआ, ये ये मैंने बनाया हुआ पैटर्न है एक डेली कैंडल को देखिए, और डेली में उसने किस तरह का मोमेंटम किया था ये देखिए, सेम है। देखिए ओपनिंग यहाँ पे किया था, ये मैंने ओपनिंग बनाई थी, फिर ये नीचे गया था, ये मैंने नीचे भी बनाया था, फिर ये ऊपर गया, फिर इस तरह से यहाँ पर आके क्लोज हुआ। ये देखिए ऊपर गया और नीचे जाके क्लोज हुआ। तो इस तरह से हम इसका बना सकते हैं रिप्रेजेंटेशन। तो ये एक कैंडल देख के आपको पता चल जाना चाहिए कि डेली में किस तरह का मूवमेंटम हुआ था।
और क्या ये रिप्रेजेंट करता है। तो आई होप गाइज कि आपको candlesticks पैटर्न्स क्या होते हैं, कौन सी कैंडल क्या रिप्रेजेंट करती है, विक का मतलब क्या होता है, ओपनिंग क्लोजिंग कहाँ पर होती है, ये आपको समझ आ गया होगा। ये बहुत ही बेसिक पॉइंट है लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो आप इसको याद रखना। चाहे तो आप ये नोट कर लीजिए ओपनिंग क्लोजिंग, थोड़े दिन आपको प्रैक्टिस होने तक। तो, तो इट्स, um, तो आई होप गाइज आपको सब कुछ समझ गया होगा और वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं क्योंकि ज़्यादा बड़ी हो जाएगी फिर वीडियो। तो बाकी के वीडियोस अगर आपने नहीं देखे होंगे बिगिनर सीरीज़ के तो वो आप देख लीजिए, और एडवांस लेवल के लिए ज-, जो बिगिनर्स जिनको बेसिक पता है उनके लिए भी मैंने वीडियोस बनाई हुई है फिबोनाची के ऊपर, टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर, तो वो भी आप देख लेना। इंडिया विक्स के ऊपर भी मैंने वीडियो बनाई है, वो मैं एंड स्क्रीन में डाल दूंगा। तो that's it guys for today's video. अगर आपको कुछ भी लर्निंग मिली है इस वीडियो से तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। Okay, thank you guys.